नमस्कार, और आप देख रहे हैं Bhartiya Basti. MS Dhoni ने एक बार फिर सबको चौंका दिया है। जब शायद ही किसी ने सोचा होगा, धोनी ने तभी अपना दांव चला है। बिल्कुल दो साल पहले वाले अंदाज में इंडियन प्रीमियर लीग के सबसे सफल कप्तान MS dhoni ने एक बार फिर अपनी कप्तानी छोड़ दी है। Chennai Super Kings के कप्तान धोनी ने IPL 2024 सीजन शुरू होने से एक दिन पहले कप्तानी की जिम्मेदारी युवा बल्लेबाज Ruturaj Gaikwad को सौंप दी है। Chennai Super Kings ने गुरुवार 21 मार्च को इसका ऐलान किया। पिछले सीजन में ही धोनी की कप्तानी में चेन्नई ने पांचवीं बार खिताब जीता था। ऐसे में सवाल उठता है कि क्यों अचानक उन्होंने ये जिम्मेदारी छोड़ दी। 2008 में आईपीएल की शुरुआत के बाद से ही जितने भी सीजन में Chennai Super Kings ने आईपीएल में हिस्सा लिया, धोनी इसके कप्तान बने रहे। बीच में धोनी ने 2022 में पहली बार कप्तानी छोड़ने का ऐलान करते हुए रविंद्र जडेजा को टीम की जिम्मेदारी सौंपी थी। वो भी बिल्कुल इसी अंदाज में टूर्नामेंट शुरू होने से एक दो दिन पहले। इसका नतीजा हालांकि अच्छा नहीं रहा था और शुरुआती आठ मैचों में छः हार के बाद वापस धोनी ने टीम की कमान संभाल ली थी। फिर अगले सीजन में धोनी ने शुरू से कप्तानी की और टीम को पांचवी बार चैंपियन बनाते हुए मुंबई इंडियंस की बराबरी कर ली। ऐसे में फैंस उम्मीद लगाए हुए थे कि इस बार धोनी टीम को छठी बार चैंपियन बनाकर मुंबई और रोहित शर्मा से आगे निकल जाएंगे। फैंस के इन अरमानों पर धोनी ने पानी फेर दिया है। अब हर किसी के जहन में ये सवाल है कि धोनी ने क्यों अचानक ही फैसला लिया, क्या इसकी वजह है, क्या धोनी संन्यास लेने वाले हैं? इसको समझने के लिए पिछले दो सीजनों के हालात को देखना होगा। धोनी ने पहले 2022 में कप्तानी छोड़कर जडेजा को कमान सौंपी थी। तब से ही अटकलें लग रही थी कि वो धोनी का आखिरी सीजन होगा और आगे जडेजा ही कमान संभालेंगे। धोनी कप्तानी में बदलाव की प्रक्रिया को बिना किसी परेशानी के पूरा होने देना चाहते थे और मदद के लिए मौजूद थे, लेकिन नतीजे उम्मीदों के मुताबिक नहीं रहे और धोनी को कमान संभालनी पड़ी। चेन्नई तब नौवें स्थान पर रही थी और धोनी ने वादा किया था कि वो चेन्नई फैंस के सामने चेपॉक स्टेडियम में अपना आखिरी बार खेलना जरूरी समझेंगे। लेकिन हर कोई ये जानता है कि धोनी का चेन्नई की टीम, इसके फैंस और इस शहर से पिछले 16 सालों में खास जुड़ा हुआ है और ऐसे में वो फ्रेंचाइजी को भी किसी तरह से मझधार में नहीं छोड़ना चाहते थे।
ऐसे में उन्होंने फ्रेंचाइजी की कमान एक और साल संभालने का फैसला लिया और शायद इस दौरान ही उन्होंने ऋतुराज गायकवाड़ को संभावित उत्तराधिकारी के तौर पर पहचान लिया था, जो कि डोमेस्टिक क्रिकेट में महाराष्ट्र की कमान संभालते हैं। साथ ही एशियन गेम्स में उनकी कप्तानी में भारत ने गोल्ड मेडल जीता था। जाहिर तौर पर धोनी की पारखी नज़रों ने समझ लिया होगा कि ऋतुराज गायकवाड़ चेन्नई जैसी टीम को संभालने के लिए तैयार हैं, जिसके साथ वो पिछले चार साल से जुड़े हैं और पिछले तीन साल से लगातार टीम के लिए शानदार प्रदर्शन कर रहे थे। अब इतना तय है कि धोनी इस सीजन में खेल रहे हैं तो उन्हें ऋतुराज को इतनी बड़ी और सफल फ्रेंचाइजी को ग्रूम करने का मौका भी मिलेगा। इन सबसे एक और आशंका को बल मिलता है और वो ये है कि धोनी का ये शायद आखिरी सीजन होगा। पिछला सीजन भले ही चेन्नई जीतने में सफल रही थी, लेकिन धोनी ने किस तरह से वो पूरा सीजन निकाला था हर कोई जानता है। धोनी पूरे सीजन घुटने की चोट से परेशान रहे और किसी तरह वो सीजन निकाल पाए थे। ऐसे में यह साफ नज़र आ रहा है कि धोनी इस सीजन से आगे नहीं खेलना चाहते और वो फ्रेंचाइजी में लीडरशिप ट्रांसफॉर्मेशन खुद अपनी आंखों के सामने अपने हाथों से करना चाहते हैं ताकि सफलता की चक्की चलती रहे। आईपीएल की सारी खबरों के लिए अपडेट रहने के लिए आप Bhartiya Basti चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।